नमस्कार दोस्तों मैं हिमान्शू अपने चैनल टेक शॉप पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ जैसे कि दोस्तों मैंने आपको अपने वीडियो में पहले पी दिखाया है एटल, डीटीएच और गेरा के और अलग-अलग कंपनियों के कि language हम कैसे set करते हैं या कैसे change कर सकते हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कि हमारे ये Tata Sky के remote से हम अपने किसी चैनल का language कैसे change कर सकते हैं अगर गल्टी से हमारे चैनल का language change हो गया है या हम change करना ही चाहते हैं तो हम उसे वापस से किसी दूसरे language में कैसे set करेंगे तो दोस्तों उसके लिए आपको तबसे पहले अपने Tata Sky का set up box on करना है उसको टीवी से connect करना है उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर organizer का button है इस remote में ये organizer का button है अगर आपके पास यहाँ पर organizer नहीं है setting का button है तो आप उसे भी प्रेस कर सकते हैं आप एक बार इस remote को प्रेस करेंगे button को और प्रेस करने के बाद आप के पास screen पर एक option खुलेगा user settings करके user settings में आपको एक option मिलेगा language setting का language setting पर जब आप click करेंगे okay वाले button से आप scroll down करके language setting पर आएंगे उसके बाद select वाले button से okay करेंगे आपके पास दो options और आएंगे एक पहला option होगा on screen language और दूसरा option होगा favorite audio language आपको on screen language में अगर Hindi आ रहा है उसको आपको English में set करना है आप उसे English में set कर सकते हैं अगर उसमें और languages दिखा रहा है तो आप उसको और किसी language में अगर select करना चाहें तो आप अपनी मन चाहे language में select कर सकते हैं तो दोस्तों एक चीज मैं इस वीडियो में आपको और बता दूँ Tata Sky में सारे के सारे चैनल जितने भी आते हैं जरूरी नहीं है कि हर चैनल में हमारी सारी लेंग्वेज़ एड हों कुछ ही ऐसे चैनल हैं जिसमें सारे लेंग्वेज़ एड होती हैं कुछ चैनल ऐसे हैं जिसमें खाली हिंडी ही चलता है या खाली इंग्लिश ही चलेगा या आपको खाली हिंडी और इंग्लिश ही मिलेंगे इसके लावा और कोई option नहीं मिलेगा तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है मैं आपको एक बार फिर description में सारी settings लिखके बता दूँगा सबसे पहले आपको organizer का button उसके बाद user manual खुलेगा आपका user setting खुडेगी उसके आपको scroll down करके language setting में जाना है और ok का button दबाना है और on screen language में आप अपनी language change कर सकते हैं ये सारा description में मैं आपको दे दूँगा आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please इस वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए बेला icon दबाना नहीं भूलिएगा और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए thank you so very much दोस्तो